आज आप सबको एक सबसे जरूरी काम लिपता रहा हैं अगर आपने अभी तक income tax return फाइल नहीं किया है तो अभी भी कुछ घंटे शेश है ये काम आज आपको ही करना है क्योंकि आपके फाइडे की बात है और इससे आप बेवर्जा की परिशानियों से तो बचेंगे ही और अपनी जिम्मेदारी का भी निर्वाह करेंगे अज पूरे दिन दोनों प्रदेश के लोगों से बात कर रहा है और हम आप जनता से कुछ सरल और सह सवाल पूछ रही है जरूरी facts भी रख रही है देखते हैं कोरिया से ही एक खास रिपॉर्ट आज 31 जुलाई है रिटर्ण फाइल करने का अंतिम दिन देश में अभी तक दो करोड लोगों ने रिटर्ण फाइल नहीं किये है यह मंत्राले ने बताया है क्योंकि लोग इंतिजार करते रहते हैं कि अंतिम दिन रिटर्ण फाइल करेंगे यह बहुतों को तो यह इंतिजार रहता है यह बहुतों को यह विश्वास रहता है कि अभी रिटर्ण की डेट बढ़ जाएगी तो हमरे साथ कुछ जबलपुर के मित्र है मैं इसे जानता हूँ कि सर आपका नाम क्या है और मेरा नाम मरोज कवर जारिया है मैं हाइड सेगर्डरी स्कूल में प्रिंस्पाल हूँ है आपने पने रिटर्ण फाइल कर दिया है और कम से तीन दिन लगातार गया भीड बहुत होने वेशे उनने का आज बहुत जल्दी आना अर्ली मॉर्णिंग पहुंच गया है और फस्ट में कस्टमर था उनके लिए जी तो आप अंतिम दिन का इंतिजार क्यों करते हैं तो आपको क्या लगता है कि आपके जो दिये गए पैसे हैं उनका उप्योग होता है तो रिटर्न हर आजमी को फाइल करना चाहिए बिल्कुल पर देश के विकास उन्यान के लिए बहुत जुरूरी है पर स्वास रख्षा यह बहुत कंपल सरी सरकर कहां से लाएगी बिल्कुल आपका कहना है कि टैक्स देना चाहिए आप बदाएए आप यंग है टैक्स जमा करते हैं आपना इंकम्स जमा कर दिया कि आज करेंगे आज करेंगे जैनसाऑ बदाएए आपने अपना कब जमा किया है मैंने अपनी 25 जुलाई तो लेतन पाइल तल दी है और आप दूसरों को उससे क्या कहना चाहते एक तिस तरह कहने जिए यह तही प्रॉलम चाह जा जाती है जित्ती वजह चे लेतन में लेत होती है पाइले नोने में जैते टी दी आइस वड़ा तही तमय पे टही दैता नहीं मिल पाथा है आपने अपना रेटन फाइल किया कब किया और कित्ती परशानी आई मैंने 25 जुलाई को अपना रिटन फाइल कर दिया कुछ रहा था वेबसाइट में लेकिन वो साट आउट हो गई है अभी रिटन फाइल हो रही प्राफर तरीके से हमेरा यह कहना है कि हर किसी को रिटन फाइल करनी चाहिए देश के इंफ्राटेक्चर में आप जरूर पाटिस इसकल एक मान सकता हो गई कि अंतिम दिन तक इंतियार करते रहते हैं हमारा तो यह अनभव रहा है करीब पिछले 30-35 सालों से कि अंतिम तक ही लोग आते हैं और मुझे लगता है कि अंतिम दस दिनों में ही लगभग 75 प्रतिश्यत रिटन फाइल होती है यह मान सकता है और प की सरकार तो भी बढ़ा देगी पिछले सालों में ऐसा देखा गया है कि पहले बढ़ा दी जाती थी लोगों के काफी काफी जब अगर सरकार के पास जाते थे आवेदन तो बढ़ा देते थे लेकिन पिछले 4-5 सालों से मैं देख रहा हूं कि लास डेट सरकार ने तबी आ रही है आ गई है लेकिन आप लोग तो जानते हैं इस प्रोफेशन में कि जब अंतिम निन आता है तो वेबसाइट क्रेश हो जाती है बार बार बंद हो जाती है लोग अपने रिटर्ण नहीं भर पाते हैं बिलकुल ये कारण ऐसा होता है चूंकि बहुत ज़्यादा ट्राफिक हो जाता है वेबसाइट में तो क्रेश हो जाएगे तो फिर भी लोगों को समझ आता नहीं है बात लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूं चूंकि आज में मैं देख रहा हूं कि हमारे ऑफिस का विना बहुत बड़ा काम कल तक हो गया तो आज मुझे इतनी भीड़न इसमार कम होई है मैं हमार साथ मैडम भी मैडम आप आज रिटन फाइल कराने आई तो अभी तक क्या है क्यों अंतिजार कर रही थी सर हमें मौलम ही नहीं था कुछ अमने कुछ अबडी वगएरा कराई थी तो उसमें मुला कि आपको इसमें निकर नहीं लगेगा जी तो हम इसलिए तो आपको ऐसा लगता है कि आज अंतिम देन हैं बड़ी ट्रेफिक रहती है फाइल नहीं हो पाता है तो आपको आपको तो रहा था लेकिन ऐसा कुछ नहीं है यह जी नहीं जो साइट होती उस पर भीड रहोगी ना वहती भी लोगे तो इस तरह लोग अपनी अप बढ़ाना बंद कर दिया है इसलिए समय के पहले आप टैक्स चुकाईए और टैक्स चुकाना आपका दायत वे भी है क्योंकि आपके चुकाए गए टैक्स से ही यह देश की सुरक्षा, इंफ्रस्ट्रेक्ट्टर, पुल, सडके और जो काम आपके लिए किये जाते हैं आप आपको जो मेडिकल सुरक्षा दी जा रही है, यह सब हमारे आपके टैक्स से ही होता है, इसलिए टैक्स चुकाना और पूरा टैक्स चुकाना हमारा दायत वे भी है, वीरेन शर्मा के साथ संजीव चाधरी, NGTV